दुनिया में हिंदुस्तान केवल एक देश है करीवन 40-42 देश ऐसे हैं जिनमें रोजगारी और बेरोजगारी के आंकड़े कठा किया जाते हैं हिंदुस्तान ये एक ऐसा देश है जिसमें अनपेड फैमिली वरकर को इंपलॉइड माना जाता है और वो नंबर पिछले 6-7 साल में आपको मैं इसके आंकड़े बताता हूं किस तरीके की प्रगती हुई थी जब 2004 में मनमोहन सिंजी की सरकार आई थी तो करीबन 10 करोड लोगों को गिंती से माना जाता था कि अनपेड फैमिली लेवर है जब मनमोहन सिंजी की सरकार 2013-14 में हटी तो 12-13 का आखरी आखड़ा है 2012 का यह करीबन 7 करोड के करीब पहुँच गया था 72 मिलियन के करीब और यह 2017 तक यह पहुँच गया था और भी कम करीबन 52-53 मिलियन के करीब यानि समली चे 7-5 करोड के करीब आज यह आकड़ा 9.5 करोड पर है